साथियों, आज इस पावन अवसर पर जग मगाते हुए इन लाखों दियों की रोशनी में देश वाचियों के एक और बात याद दिलाना चाहता हूं राम चरित मानस में गोस्वामी तुलसिदाजी ने कहा है जगत प्रकाश्य प्रकाश्य का रामू अर्थात बगवान राम पूरे विश्व को प्रकास देतने वाले हैं वो पूरे विश्व के लिए एक जोति पुंच की तरह है यह प्रकास कौन सा है यह प्रकास है दया और करुणा का यह प्रकास है मानवताव और बर्यादा का यह प्रकास है समभाव और ममभाव का यह प्रकास है सबके साथ का ये प्रकास है, सब को सास लेकर चलने के संदेश का, मुझे आध है, बरसों पहले, शायर लड़कपन में, गुजराती में, दीपक पर एक कवीता लिखी थी, और कवीता का शिर्सकता दिया, गुजराती में कहते हैं, दिवो, उसकी कुछ पंक्तिया आज मुझे आधा रही है मैंने लिखा था, दिवा जेवी आश ने, दिवा जेवो ताप, दिवा जेवी आग ने दिवा ठकी हाश, उगता सूरज ने हर कोई पूजे, एतो आथमती सांजे आपे साथ, जाते बड़े ने बाड़े अंधार, मानव मनमा उगे, रखो पानो भाव, अर्थात, दिया आशा भी देता है, और दिया उश्मा भी देता है, दिया आग भी देता है, और दिया आराम भी देता है, उक्ते सूरज को तो हर कोई पूचता है लेकिन दिया अंधेरी शाम में भी साथ देता है दिया स्वयम जलता है और अंधेरे को भी जलाता है दिया मनुष्य के मन में समर्पन का भाव लाता है हम स्वयम जलते हैं स्वयम तपते हैं स्वयम खपते हैं लेकिन जब सिद्धी का प्रकाश पैदा होता है तो हम उसे निसकाम भाव से पूरे संसार के लिए बिखेर देते हैं पूरे संसार को समर्पित कर देते हैं